अभी तक हमने data manipulation dml देखी थी के database बना हुआ है उससे data कैसे ओठ कर आएगा अब हम देखेंगे के database बनाएंगे कैसे ठीक है database कैसे बनाएंगे database में कौन-कौन से data types है tables कैसे बनाएंगे views कैसे बनाएंगे सबसे पहले हमें समझता अंतरोरी है identify variables या table के नाम, column के नाम तो identifier की मदद से आप table का कोई नाम रख रहे हैं किसी view का कोई नाम रख रहे हैं column का कोई नाम रख रहे हैं तो 128 characters का identifier हो सकते हैं आइडेंटिफायर किसी letter से start होना चाहिए और identifier में space नहीं आ सकते table के नाम में आप कोई space नहीं चाहिए column के नाम में कोई space नहीं चाहिए और 128 characters का होना चाहिए और number से start नहीं हो सकता यह किसी special character से start नहीं हो सकता हमेशा letter से start हो गई है ठीक है data types कौन कौन सी है SQL के अंजर boolean data types यहने आप किसी record बना रहे हो database के अंजर कोई column बना रहे हो तो उसकी data type आप boolean भी रख सकते हो साल के तौब पास यह यह store करना है आपने तो आप क्या रखोगे data type उसकी boolean रखोगे छीक है इसी तरीके से character data character data store करना है तो character varying length का हो सकता है यह fixed length का हो सकता है तो अगर आपके पास आप कोई data type बनाओ आपने लिखा यह format है इसका टेबल बनाओगे और आपने जो है आपने लिखा आपने लिखा नेम और नेम के साथ आपने लिख दिया इसकी data type जो है और आपने लिख दिया यह varying है और इसकी length आपने दे दी bracket के अंदर पचास पचास तक जा सकता है लेकिन इसकी length जो है vary कर सकती है पचास से कम हो सकती है ठीक है इसको मुख्तस्रम लिखने का तरीक है आप लिखो कि नेम वारचार 50 यह ज्यादा बैतर है ठीक है तो कोई भी data type आप बताओगे किस तरीके से name for example आप बना रहे हो आपने कहा कि इसकी data type वारचार होगी और इसकी length 50 होगी वारचार का मतला पर variable correct है boolean में 1.0 की form में store करेगा वो आप लेकिन यह भी बता सकते हो पास यह फेल स्टोल करो से यह भी उता सकते हो आप ठीक है कर सकते है नबील का question था और अगर आप चाओ fix character तो आप यह भी कर सकते है name चार 60 तो इसका मतलब है के हमेशा 60 characters का ही data होना चाहिए अगर इससे कम का भी होगा तो database यह उसके अंदर space लगा के उसको fill kit देगा कि कम का नहीं हो सकता उतने ही character का होगा variable नहीं होगा वार्चार variable data जैने data कम भी हो सकता है ज्यादा भी हो सकता है ठीक है bit data bit data में आप बता सकते हो कि कितने bits में data store करते है जनेत का question है कि अगर अगर data कम हो तो क्या वो garbage value डाल देगा garbage नहीं डालेगा space डाल देगा ठीक है अगर bit data भी कर सकते है अगर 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 यह भी computer store कर सकता है तो यह approximate value floating point में हमेशा इसी होता है कि approximate value होती है करीब तरीन value store होती है precise value कभी भी store नहीं होती हाँ अब यह बता सकते हो कितने digits तक precision maintain करनी है यहने कितने digits तक value जो है same रखनी है उसके बाद जो हो सकते है कि precision lost हो जाए तो precision कितने bits तक आपने रखनी है आप यह भी बता सकते है पिर time की data type है और time stamp की data type है यह भी इस्टमाल की जा सकती है database के अंदर तो हमने देगा database के अंदर कितनी सारी data types है boolean है, character है, bit data है, numeric data है, decimal है, integer है यह variety मौझूद है data type है, float है, real है, double precision है double precision में precision बढ़ जाएगे, date है, time है, timestamp है यह तमाम जो है, इतनी सारी variety of data types है, जो आप इस्टमाल कर सकते हैं जब SQL में आप table बनाते हैं, तो column आप इन में से कुछ भी ले सकते हैं so you should have just an idea, कि किस किस तरह के options आपके पास available है और उसमें से आप किस option को opt करना चाहेंगे अपनी requirement के हताब के, ठीक है आपने requirement को समझना है अपनी कि मुझे जो है, यह इस तरह का data store करना है, तो मैं कौन सी data type लो हूँ, SQL के हैं इक है, इस इन इंटर्वेल data है, लार्ज अब्जेक्ट है वगडा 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 यह वराइटी है तो इस आप इस में एक option होता है, integrity का आपको बता चुका हूँ, कोई constraint लगाना चाहरे हो data में, database में data जैसे ही जाए तो कुछ चीजें चेक करी जाए For example, आप यह चेक कर सकते हो, कि data अगर इस column पे यह लगावाए कि रिक्वाइड है तो यह लाजमी फिल होना चाहिए, इसको खाली नहीं छोड़ सकते है अगर आप record डालोगे, तो इस column को भी भनना पड़ेगा फिर domain constraint लगा सकते हो entity integrity, referential integrity